दोस्तों, कुछ सालों पहले तक जब कांग्रेसी सरकारें होती थी भारत में, जब भी इंटरनेशनल बाजार में हमारे लिए सुनहरे मौके उभरते थे तो हम किताबें लेकर बैठ जाते थे, उन्हें बांचने लगते थे कि हम ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते। किंतु श्रीमान, ये मोदी सरकार है, अगर कोई अपॉर्चुनिटी आएगी तो भारत उसे भुनाएगा बिना किसी से डरे घबराए। इसी का परिणाम है श्रीमान, आप देख लीजिए इमर्जिंग मार्केट्स में न केवल जीडीपी के मामले में बल्कि Share Market परफॉर्मेंस के हिसाब से अगर आप देखें तो भारत टॉप पर बैठा हुआ है। हमारी परफॉर्मेंस सर्वोत्तम है श्रीमान। और महोदय, अब आप गौर फरमाइए, दुनिया भर के मार्केट में नेचुरल गैस बहुत सस्ती चल रही है, छह महीनों का न्यूनतम स्तर है, आप चार्ट पर देख लीजिए महोदय। तो ये जो अवसर है उसका लाभ उठाने के लिए भारतीय कंपनियां लालायत हो रही हैं, लाइन में लगी हैं, भर भर के एलएनजी खरीद रही हैं। आप तो महोदय नाम सुनिए, गेल हो गया, गुजरात स्टेट पेट्रोलियम कॉरपोरेशन हो गया, टोरेंट गैस हो गया, बीपीसीएल हो गया, आईओसी हो गया, सब भर भर के एलएनजी ग्लोबल मार्केट से उठा रहे हैं ताकि सस्ते दाम पर हम इसे खरीद कर स्टोर कर सकें, भविष्य में बाद में हम इसका इस्तेमाल कर लेंगे जब एलएनजी महंगी होगी। अब दोस्तों यही हमें खलती है वो बात कि साहब हमारे पास स्टोरेज कैपेसिटी नहीं है, अगर भंडारण होता हमारे पास तो लपक के भर लेते अभी। अब ये समस्या तो है, तो इसका समाधान मोदी साहब ढूंढ रहे हैं, चुनाव चल रहे हैं, उसके बावजूद महोदय मोदी साहब का काम चल रहा है। आप स्वयं देख लीजिए, मैंगलोर में जो भारत के स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व हैं उसमें सऊदी अरब की एडनॉक कंपनी कच्चा तेल स्टोर करती है, उनको परमिशन दे रखी है भारत ने। तो भारत ने अब उनको और छूट दे दी है, भंडार हमारा होगा, उसमें एडनॉक यूएई की कंपनी कच्चा तेल स्टोर कर ले, और यदि बाद में जब कच्चे तेल के दाम महंगे हों और एडनॉक को दुनिया भर में कहीं बेहतर दाम मिले तो उनको हमने छूट दे दी है कि भैया आप वहां बेच लो, कोई दिक्कत नहीं, आप प्रॉफिट कमाइए। हम तो चाह रहे हैं कि एडनॉक प्रॉफिट कमाए, एडनॉक भारत में और स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व बिल्ड करे, क्योंकि दोस्तों ये बात पक्की है, उनको सिर्फ कंफर्ट चाहिए, उन्हें नहीं बेचना दुनिया भर में कच्चा तेल। हमारा स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व है, उससे कच्चा तेल निकाल के यहीं छान के पेट्रोल डीजल बेच देंगे। अगर भारत में उनको अच्छे दाम मिलेंगे तो स्वाभाविक है वो भारतीय स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व से तेल निकाल के भारत में ही बेचेंगे। वो तो महोदय कभी-कभी ये टेंशन रहती है कि खुदा ना खास्ता ऐसा कोई अवसर आ गया तो हम भुना ना पाएंगे, तो काल्पनिक आवश्यकता है, तो उसके हिसाब से मोदी साहब ने काल्पनिक परमिशन भी दे दी। मोदी साहब वैसे भी लकीर मिटाने में फोकस नहीं करते, वो लकीर लंबी खींचते हैं। तो एडनॉक जो भारत में आएगी उनको जब प्रॉफिट बनेगा मैंगलोर के स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व में, तो वो LNG storage capacity, petroleum storage capacity नीचे गुफाओं में, नमक की जो गुफाएं हैं उनमें स्टोरेज कैपेसिटी बिल्ड करेंगी। अब दोस्तों आप देख लीजिए, LNG सस्ती है तो भारतीय कंपनियों ने लपक के खरीद ली ना। तो चार्ट पर Mahalaksmi ji का जो आदेश होता है उसको BPCL, HPCL, IOC, गेल सब फॉलो करती हैं। पूरी दुनिया में Mahalaksmi ji का डंका बजता है। हम तो कहते हैं कि ईसाइयों को जाने दीजिए गिरजाघरों पर, मुसलमानों को जाने दीजिए मस्जिदों में, सभी Share Market में चलती हमारी श्री चार्ट Mahalaksmi ji की ही है। जो व्यक्ति पैसा चाहता है, जो धन की अपेक्षा करता है, उसकी पूजा पद्धति कुछ भी हो श्रीमान, हम तो उसे हिंदू मानते हैं। वो Mahalaksmi ji का सेवक है, Mahalaksmi ji का पुत्र है। और मान्यवर, उन्हें बदले में कुछ करना थोड़ी है, सब कुछ छोड़ के बस समर्पण करना है श्री चार्ट Mahalaksmi ji की शरण में। जैसे बड़े-बड़े दुनिया के धनाढ्य लोग, बड़े-बड़े fund manager, wealth manager already किए बैठे हैं। तो मान्यवर, ये जो आंकड़ों के माध्यम से श्री चार्ट Mahalaksmi ji का आदेश पढ़ने की कला है वो जल्दी से जल्दी सीख लीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है लिंक, उस पर क्लिक करके अभी के अभी अपना पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा।